हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स हमारे पास डिज़ाइन है जो कि हमारे पास ये एक थ्री में हमारा डिज़ाइन रहेगा। इसको पूरा कंप्लीट हमने थ्री में डिज़ाइन किया हुआ है। ये हमारे पास इसका पूरा ही थ्री में मॉडल रहेगा। साथ में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे इसका पूरा थ्री प्लान के बारे में। ये हमारे पास इसका कम्प्लीटली थ्री में प्लान है। और फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे इसका मैप के बारे में, मीन्स की नक्शा के बारे में। ये हमारे पास इसका ये नक्शा रहेगा, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है, आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसका ये जो फ्रंट है ये हमारे पास इसमें 37 फीट का इसका ये फ्रंट रहेगा। अंदर जो गहराई होगी वो हमारे पास 40 फीट की गहराई रहेगी। बाकी फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमारा जो प्लॉट है, प्लॉट तो काफ़ी बड़े साइज़ का होगा। इसमें हमने इसके चारों ही साइड से हमने इसमें विंडो का प्रोविज़न दिया हुआ है। मीन्स कि हमारा जो प्लॉट है, प्लॉट काफ़ी बड़े साइज़ का है, लेकिन इसमें हमारा जो कवर्ड एरिया है वो हमारे पास इसमें 1480 स्क्वायर फीट में बनाया हुआ है। मीन्स कि 37 फीट बाई 40 फीट में हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो इसमें एंट्री हो रही है वो हमारे पास यहाँ से हो रही है। ये हमारे घर की मेन एंट्री होगी। यहाँ पर हमारा अपना ये जो एंट्रेंस आप देखेंगे, ये हमारा अपने बरामदे में एंट्रेंस रहेगा। ये हमारा बरामदा होगा। आप देखेंगे काफ़ी बड़े साइज़ का हमारा बरामदा है। बरामदे में हमें दो चेयर की यहाँ पर सीटिंग मिलेगी। और ये जो फ्रेंड्स हमारी सिटिंग होगी, आप इस सिटिंग के लिए अपने अकॉर्डिंग भी कस्टमाइज कर सकते हैं। मीन्स कि यदि आपको यहाँ पर सिटिंग अपनी फोर चेयर की करनी है तो फोर चेयर की आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमारा जो डिज़ाइन है एक बहुत ही अच्छा ये हमारा डिज़ाइन है, काफ़ी लेटेस्ट, काफ़ी अफोर्डेबल इसको डिज़ाइन किया हुआ है। पूरा ही पेंट फिनिश में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है, जो कि एक लेटेस्ट काफ़ी लो कॉस्ट में ये हमारा डिज़ाइन रहेगा। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर का जो एंट्रेंस डोर होगा वो हमारे पास यहाँ से होगा। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इसी डोर से हम अपने घर के अंदर जाएंगे। तो ये जो फ्रेंड्स हमारा डोर है, इस डोर से जैसे इसमें आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर एक हॉल मिलेगा। ये हमारे पास हॉल होगा जो कि काफ़ी बड़े साइज का हमारा हॉल होगा। और ये फ्रेंड्स हमारा जो हॉल है, इस हॉल को हम यूज करेंगे एज ए अपना लिविंग हॉल के पर्पज़ से और एज ए अपना डाइनिंग हॉल के पर्पज़ से। इसमें आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर अपना ये काफ़ी बड़े साइज़ का सोफ़ा का डिज़ाइन मिलेगा। ये हमारे पास यहाँ पर इस सोफ़ा का हमारा डिज़ाइन रहेगा। और यहाँ पर हमें मिलेगा अपना ये एक मंदिर का डिज़ाइन। इस कॉर्नर में हमें यहाँ पर मंदिर मिलेगा और यहाँ पर टीवी यूनिट का हमें ये डिज़ाइन मिलेगा। ये हमें यहाँ पर एक सिक्स सीटर डाइनिंग टेबल का भी डिज़ाइन मिलेगा। तो ये जो हमारा हॉल होगा, इस हॉल को हम यूज कर पा रहे हैं मल्टीपर्पज़ से, मीन्स कि लिविंग और डाइनिंग के पर्पज़ से। और हमें इस कॉर्नर में अपना एक मंदिर का भी हमें यहाँ पर डिज़ाइन मिलेगा।
ये जो फ्रेंड्स हमारा हॉल होगा, इस हॉल में हमें दो विंडो भी मिलेंगी काफ़ी बड़े साइज की। तो दोनों विंडो से हमारा अपने इस हॉल का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना ये हॉल का हमारा डिज़ाइन रहेगा। फ्रंट में फ्रेंड्स आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर अपना एक बैडरूम मिलेगा। ये हमारे पास एक बैडरूम का हमारा डिज़ाइन रहेगा। बैडरूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर ये बेड का डिज़ाइन होगा। इस वॉल पे मिलेगा हमें कवर्ड का डिज़ाइन और यहाँ पर ये मिलेगा हमें टीवी यूनिट का हमें यहाँ पर डिज़ाइन मिलेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो बैडरूम होगा, बैडरूम में हमने यहाँ पर एक विंडो का भी डिज़ाइन किया हुआ है। ये हमारे पास एक विंडो रहेगा। तो इस विंडो से हमारा अपने इस बैडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास बैडरूम में अटैच टॉयलेट रहेगा। ये हमारा अटैच टॉयलेट होगा अपने बैडरूम में। तो ये जो हमारा टॉयलेट होगा, इस टॉयलेट में हमारे पास बाथिंग एरिया और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपने इस बैडरूम से हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना कॉमन टॉयलेट का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारा कॉमन टॉयलेट होगा। टॉयलेट में आप देखेंगे कि हमने इसमें भी हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें भी हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना सेकंड बेडरूम का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारे पास इस सेकंड बेडरूम होगा। ये जो बेडरूम होगा, इस बेडरूम में आप देखेंगे हमें यहाँ पर बेड का डिज़ाइन मिलेगा। इस वॉल पे मिलेगा हमें ये कवर्ड का डिज़ाइन। और ये जो बेडरूम होगा, इस बेडरूम में हमें यहाँ पर एक विंडो भी मिलेगा। तो इस विंडो से हमारा अपने इस बेडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास ये बेडरूम का हमारा डिज़ाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना स्टेयरकेस का डिज़ाइन। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास स्टेयरकेस का हमारा डिज़ाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना किचन का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारे पास एक किचन होगा। किचन में आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक विंडो भी मिल रहा है। तो इस विंडो से हमारा अपने इस किचन का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारा जो किचन होगा, इस किचन में आप देखेंगे कि मॉड्यूलर हमारा किचन रहेगा। एल शेप में किचन का प्लेटफॉर्म होगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना ये मॉड्यूलर हमारा किचन का डिज़ाइन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा अपना बेडरूम का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा। ये जो बेडरूम है, इस बेडरूम में हमें दो विंडो मिलेंगी। दोनों विंडो से इस बेडरूम का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारा अपना बेडरूम का हमारा डिज़ाइन है। बेडरूम में हमें यहाँ पर बेड का डिज़ाइन मिलेगा। इस वॉल पे आप देखेंगे हमें मिलेगा टीवी यूनिट का डिज़ाइन और यहाँ पर मिलेगा हमें ये कवर्ड का डिज़ाइन। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास थ्री प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसमें आप काफ़ी अच्छे से विजुलाइज कर पा रहे होंगे कि इसमें हमारे पास तीन बेडरूम हैं। एक बेडरूम हमारे पास फ्रंट साइड में है, दो बेडरूम हमारे पास बैक साइड में है। एक जो बेडरूम है, एक बेडरूम के साथ हमारा अटैच टॉयलेट है, एक हमारा कॉमन टॉयलेट है। बीच में हमें काफ़ी बड़े साइज का हॉल मिल रहा है जिसको हम यूज कर पा रहे हैं एज ए डाइनिंग और लिविंग के पर्पज़ से। और फ्रंट में हमें मिल रहा है काफ़ी बड़े साइज का ये बरामदे का डिज़ाइन। ये हमारे पास काफ़ी बड़े ही साइज का हमारा बरामदा रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारा थ्री प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये रहेगा इसका एलिवेशन डिज़ाइन जो कि एक बहुत ही अच्छा एलिवेशन है। इसमें फ्रेंड्स आप जो भी फिनिशिंग आप इसमें देख रहे हैं पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा डिज़ाइन है।
आप ये जो टेक्सचर आप देख रहे हैं ये हमने इसमें टाइल का यूज किया हुआ है। यहाँ पर हमारे पास ये टाइल रहेंगी, ये भी हमने इसमें कुछ माइनर यूज हमने इसमें टाइल का किया हुआ है। यहाँ पर भी आप देखेंगे ये हमने इसमें टाइल का यूज किया हुआ है। बाकी आप जो देख रहे हैं पूरा ही जो फिनिशिंग है पूरा ही पेंट फिनिश में ये हमारा डिज़ाइन है, जो कि एक बहुत ही अच्छा ये डिज़ाइन रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा इसका एलिवेशन डिज़ाइन। अब हम चलते हैं इसके मैप की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है। मैप में आप देखेंगे कि हमारे पास ये 37 फीट बाई 40 फीट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। और इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर का जो एंट्रेंस है वो हमारा इस बरामदे में हो रहा है। ये हमारे घर का बरामदा है। बरामदा जो हमारा साइज़ रहेगा वो 20 feet 11 inch by 10 feet 2 inch का ये हमारा बरामदा रहेगा। बरामदे से हमारे घर का एंट्रेंस डोर है। इस डोर से हम अपने घर के अंदर आ रहे हैं। तो इस डोर से आगे बढ़ने पर हमें यहाँ पर मिलेगा अपना लिविंग और डाइनिंग एरिया। ये हमारे पास लिविंग एरिया होगा जो कि 24 2 इंच बाई 15 फीट का हमारे पास ये लिविंग और डाइनिंग एरिया रहेगा। इसमें हमें यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास एल सेवन सोफा की सेटिंग रहेगी। यहाँ पर रहेगा हमारा डाइनिंग टेबल का डिजाइन। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपका जो फर्नीचर के बारे में बता रहा हूँ, मैंने आपको पूरा थ्री डी प्लान में अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। फ्रंट में आप देखेंगे हमें यहाँ पर बैडरूम मिलेगा जो कि 15 फीट बाई 13 फीट का काफ़ी बड़े साइज का बैडरूम होगा। बैडरूम के साथ हमारा एक अटैच टॉयलेट रहेगा जो कि 7 feet 8 inch by 5 feet 5 inch का ये हमारे पास अटैच टॉयलेट रहेगा। यहाँ पर हमें मिलेगा कॉमन टॉयलेट का डिजाइन जो कि 7 feet 8 inch by 6 feet का ये हमारा कॉमन टॉयलेट रहेगा। ये फ्रेंड्स हमें मिलेगा बैडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा बैडरूम होगा 11 फीट बाई 13 फीट का ये हमारे पास बैडरूम रहेगा। यहाँ पर हमारे पास रहेगा स्टेयरकेस का डिजाइन जो कि 6 फीट बाई 9 फीट का ये हमारे पास स्टेयरकेस का डिजाइन रहेगा। यहाँ पर रहेगा हमारा किचन का डिजाइन जो कि हमारे पास ये 7 फीट बाई 9 फीट का ये हमारे पास किचन का हमारा डिजाइन रहेगा। और ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा बैडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारे पास होगा बैडरूम जो कि 10 feet 5 inch by 13 feet का ये हमारे पास बैडरूम का ये हमारा डिजाइन रहेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये फ्रेंड्स हमारा जो मैप होता है इसी में हमारे पास एक कंप्लीट मेजरमेंट होता है जिसके थ्रू हमारा जो मिस्त्री है वो साइट पे वर्क कर सकता है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है और ये हमारे पास डिज़ाइन है जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। काफ़ी अच्छा, काफ़ी लेटेस्ट ये डिज़ाइन है। तो ये जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स, यदि आप इस डिज़ाइन का कंस्ट्रक्शन कराते हैं, इस डिज़ाइन को बनवाते हैं, तो इस डिज़ाइन का जो इसके स्ट्रक्चर का जो इसका कॉस्ट आने वाला है वो इसका 13 से 14 लाख रुपए में आने वाला है। 13 से 14 लाख रुपए में इस घर का स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा, जो कि इसका एक मिनिमम कॉस्ट रहेगा। मिनिमम आपको इतने रुपए तो चाहिए यदि आप इस घर का स्ट्रक्चर बना रहे हैं सिर्फ। और यदि आप इसका फिनिशिंग करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि एक मिनिमम कॉस्ट हमें पता पड़े कि मिनिमम कॉस्ट में ये घर कितने रुपए में फिनिश हो सकता है, तो ये 20 लाख में, 20-21 लाख रुपए में इस घर का कंप्लीट स्ट्रक्चर और विद फिनिशिंग ये तैयार हो जाएगा, जो कि ये इसके फिनिशिंग का और स्ट्रक्चर का एक मिनिमम कॉस्ट रहेगा। बाकी आप अपने बजट के अकॉर्डिंग आप कितना भी एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं, कितना भी कॉस्टली मटेरियल इसमें आप यूज कर सकते हैं, जो कि आपके अपने बजट पे डिपेंड करेगा। तो ये हमारा डिज़ाइन है। तो फ्रेंड ये जो डिज़ाइन है आपको ये हमारा डिज़ाइन कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।